नमस्कार दोस्तों and welcome to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद है सब बहुत ही बढ़िया होंगे। तो आज की वीडियो में हम देखेंगे Phases of Teaching। तो Phases of Teaching से पहले हम Teaching and Learning subject के काफ़ी ज़्यादा TOPIC COVERED कर चुके हैं। टीचिंग क्या होती है, उसका नेचर कैसा है, उसके एम एंड ऑब्जेक्टिव क्या होते हैं, लेवल ऑफ टीचिंग हम कर चुके हैं। तो Phases of Teaching जब हम बात करते हैं, यानी कि जब टीचिंग हमें करनी होती है तो उसके बीच में या फिर उससे पहले हमारे पास कौन-कौन से स्टेज होते हैं, कौन-कौन से Phases होते हैं, वो हम देखेंगे। तो हमारे पास तीन यहाँ पे Phases होते हैं। सबसे पहले हमारे पास आता है प्री एक्टिव स्टेज। तो प्री का मतलब होता है पहले, यानी पहले से हमें टीचिंग के पहले से हमें एक्टिव होना पड़ता है, तो उस स्टेज को हम प्लानिंग स्टेज के नाम से भी जानते हैं। जब हम बात करते हैं टीचिंग की, तो सिर्फ और सिर्फ पढ़ाते टाइम तक ही सीमित नहीं होती है टीचिंग। टीचिंग से पहले हमें कंटेंट तैयार करना पड़ता है, काफ़ी ज़्यादा चीज़ें डिसाइड करनी पड़ती हैं, और टीचिंग के दौरान भी काफ़ी चीज़ें यहाँ पे मैटर करती हैं, और टीचिंग के बाद वो टीचिंग हमारी सक्सेसफुल हुई भी है या नहीं हुई है, तो ये भी हमारा थर्ड फेज आता है टीचिंग का। यानी एक फेज में हम देखेंगे टीचिंग से पहले का यहाँ पे पूरा फेज यानी स्टेज, और दूसरा हम देखेंगे टीचिंग के दौरान, और तीसरा हम देखेंगे पोस्ट यहाँ पे स्टेज ऑफ टीचिंग, ठीक है, यानी टीचिंग करने के बाद का फेज। तो सबसे पहले फोकस करते हैं प्री एक्टिव स्टेज पे, जिसे मैंने बताया आपको प्लानिंग स्टेज के नाम से भी जानते हैं। तो प्लानिंग के जो ये वर्ड है, इसके जरिए आपने कुछ ना कुछ यहाँ पे ऑलरेडी कुछ गैस करने की कोशिश की होगी। तो जब हम बात करते हैं प्लानिंग स्टेज की, तो इसमें मेन हमारा काम होता है कि जो चीज हम टीच करने वाले हैं, पढ़ाने वाले हैं, उसको तैयार करना। उसमें भी फर्दर कुछ स्टेप्स इन्वॉल्व होते हैं, जैसे कि फर्स्ट स्टेप है हमारे पास फॉर्मुलेशन ऑफ इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव्स, यानी कि आपको ऑब्जेक्टिव्स बनाने होते हैं सबसे पहले, यानी टीचिंग करने से पहले आपको ऑब्जेक्टिव बनाने होते हैं, जिसके अंदर आप ये डिसाइड करते हो कि जो बच्चा है वो किस लेवल तक चीज को यहाँ पे टीच करने के बाद अंडरस्टैंड कर पाएगा, सिर्फ मेमोराइज कर पाएगा, अप्लाई भी कर पाएगा, यानी आप क्या पढ़ा रहे हो वो भी आपको लिखना है, और उसके जरिए लास्ट में आपको कैसा बिहेवियर देखने को मिलेगा बच्चों का। यानी एक तरीके से कहूं तो यहाँ पे आप ऑब्जेक्टिव्स तो लिखोगे, लेकिन यहाँ पे आप बिहेवियरल टर्म्स के अंदर ऑब्जेक्टिव्स को लिखोगे, जिसके अंदर जैसे आप लिखोगे student will be able to define the Newton law, और they will be able to understand और explain the Newton law, they will be able to apply the Newton law in their daily life. तो ऐसे आपको इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव लिखने होते हैं, जिसमें आप यहाँ पे TOPIC भी कवर करते हो और उस TOPIC से बच्चों के बिहेवियर में क्या चेंज आएगा, उनकी नॉलेज में क्या चीज यहाँ पे चेंज होगी, वो भी आप लिखते हो, ठीक है।
तो जो इंस्ट्रक्शनल ऑब्जेक्टिव है कैसे लिखने होते हैं, ये ब्लूम टेक्सोनोमी के अंदर आते हैं आपके। जब हम करेंगे उस ब्लूम टेक्सोनोमी को, अगर आपने पढ़ी है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं पढ़ी तो जब वो हमारा टॉपिक आएगा तब हम देखेंगे किस तरीके से ब्लूम टेक्सोनोमी में चीजों को क्लासिफाई किया है और किस तरीके से ऑब्जेक्टिव हम उसमें लिखते हैं, क्योंकि जब हम लेसन प्लान बनाते हैं वहां पे भी हमें ऑब्जेक्टिव्स लिखने पड़ते हैं। उसके बाद प्लानिंग स्टेज में और हम क्या करते हैं, हम डिसाइड करते हैं सब्जेक्ट मैटर क्या रहेगा। यानी अगर कोई चैप्टर है तो पूरे चैप्टर को एक दिन में नहीं कर सकते हैं, उसके फर्दर हम क्या करते हैं, यहाँ पे सब पार्ट्स बनाते हैं, डिसाइड करते हैं कि आज हमें क्या पढ़ाना है। तो यानी हम क्या करेंगे, डिसाइड करेंगे हमारे प्री एक्टिव फेज में पहले तो ऑब्जेक्टिव्स, फिर सब्जेक्ट मैटर भी तो डिसाइड करेंगे कितना पढ़ाना है, क्या पढ़ाना है, ठीक है। नेक्स्ट हम क्या करेंगे हमारे प्लानिंग स्टेज में, arrangement of ideas and style of teaching. यानी जब आपके ऑब्जेक्टिव बन जाएंगे according to your subject matter, तब आप देखोगे कि ये जो आप अचीव करना चाहते हो, बच्चों को पढ़ाना ये जो चाहते हो उसको किस तरीके से पढ़ाना चाहिए, क्या आपके यहाँ पे स्ट्रेटेजी होनी चाहिए, कौन सा मेथड आपको यूज करना है कि बच्चे अच्छे से उसको समझ सकें, बोर भी ना हो, उनके लिए इंटरेस्टिंग भी रहे चीजें और काफी हद तक वो चीजों को अच्छे से समझ भी जाए, ठीक है। यानी रोट मेमोराइजेशन से हटकर मेन फोकस हो अप्लाई करने में, चीजों को अंडरस्टैंड करने में। तो आप क्या करोगे प्री एक्टिव फेज के अंदर, सबसे पहले ऑब्जेक्टिव बनाओगे according to your subject matter, जिससे आप डिसाइड करोगे कितना सब्जेक्ट मैटर कब पढ़ाना है एक सिस्टमेटिक वे के अंदर। फिर आप ये जो आइडियाज आपने ऑब्जेक्टिव लिखा है कितना पढ़ाना है, इनको अरेंज करोगे, फिर डिसाइड भी करोगे कि कौन से स्टाइल से, कौन सी स्ट्रेटेजी, कौन से मेथड से आपको बच्चों को टीच करना है, पढ़ाना है। और उसके बाद इसी के अकॉर्डिंग आप डेवलप करोगे आपकी टीचिंग स्ट्रेटेजी, जिसके अकॉर्डिंग बच्चे चीजों को अच्छे से समझ पाएंगे, ठीक है। तो ये हमारा प्री एक्टिव फेज हो गया है, जिसके अंदर हमने मेन क्या किया है, डिसाइड किया है बच्चों को कैसे कितना पढ़ाना है, और उसको पढ़ाने के बाद हमने जो डिसाइड किया है, जो हमारे एक्सपेक्टेशंस हैं एज ए ऑब्जेक्टिव हम उनको लिखते हैं कि बच्चा ये कर पाएगा लास्ट में जब हम चेक करेंगे कि बच्चा ये चीजें अचीव कर लेगा हमारे पढ़ाने के बाद, ठीक है। नेक्स्ट आता है inter active phase. इसको हम एग्जीक्यूशन, एप्लीकेशन या इम्प्लीमेंटेशन स्टेज या फेज के नाम से भी जानते हैं, क्योंकि इसमें क्या होता है, जैसे हमने प्लानिंग स्टेज के अंदर चीजों को यहाँ पे डिसाइड किया है तो अब हम उसको अप्लाई करेंगे इंटर एक्टिव फेज यानी टीचिंग के दौरान, ठीक है। इसमें आप बच्चों को टीच करोगे, इस स्टेज के अंदर आप बच्चों को पढ़ा रहे होगे। तो इस स्टेज में हम इम्प्लीमेंट करेंगे हमारे ऑब्जेक्टिव, हमारे मेथड्स को, इसलिए इसको इम्प्लीमेंटेशन या फिर एग्जीक्यूशन या फिर आप अप्लाई कर रहे हो आपने जितना भी प्लान किया है उसको, इसलिए एप्लीकेशन स्टेज के नाम से जानते हैं।
सबसे पहले आप जैसे ही क्लास में जाओगे, आप साइजिंग अप द क्लास करोगे, यानी ये देखोगे क्लास में कितने बच्चे हैं, कौन सा बच्चा कहाँ बैठा है, यानी आपको एक बार नजर मारनी है कि जो बच्चा है कोई ज्यादा पीछे तो नहीं बैठा, ज्यादा पीछे बैठा है उसे आगे बुलाना है। एक तरीके से आप देख रहे हो कि क्लास में कितने बच्चे हैं, ये आपका मेन यहाँ पे गोल है, ठीक है। इसके बाद आप क्या करोगे, डायग्नोसिस ऑफ द लर्नर, यानी सबसे पहले जिसे हम पीके टेस्टिंग के नाम से जानते हैं, यानी प्रीवियस नॉलेज टेस्टिंग। तो आप क्या करोगे, सबसे पहले आप देखोगे कि क्लास के अंदर जो बच्चे हैं वो कितने हैं, फिर आप उनकी पीके टेस्टिंग करोगे, कुछ क्वेश्चंस पूछोगे, कुछ क्वेश्चंस पुट अप करोगे, जिनके अकॉर्डिंग आपको ये चला, पता चलेगा कि जो उनकी प्रीवियस नॉलेज है वो कहाँ तक है, कितने लेवल तक है, वो चीज़ों को कितना समझ चुके हैं, क्योंकि उसी के अकॉर्डिंग आप बच्चों को समझाने की कोशिश करोगे टॉपिक्स को रिलेट कर कर, ताकि उनको और अच्छे से समझ में आए। इसके बाद इसमें जैसा हमने देखा हम चीजों को एग्जीक्यूट करेंगे, यानी इसके अंदर आप बच्चों को पढ़ाओगे। तो आपने जितना सब्जेक्ट मैटर यहाँ पे डिसाइड कर चुका है ऑलरेडी प्लानिंग स्टेज में, उसको यहाँ पे आप अप्लाई करोगे, तो इसमें आप बच्चों को पढ़ाओगे, ठीक है। और लास्ट में हम क्या करेंगे, treatment given to the learner. जब हमें डायग्नोज कर लेंगे हम, हमें पता चल जाएगा बच्चों को क्या चीज समझ में नहीं आ रही है, कितनी उनकी प्रीवियस नॉलेज है। और तब हम ये भी देखते हैं कि जो बच्चों को चीजें समझ में नहीं आ रही है, हम उनको एज ए ट्रीटमेंट वो चीजें समझाने की कोशिश करते हैं। और इसी के अकॉर्डिंग डिसाइड होता है कि किन किन बच्चों को रेमेडियल क्लास की जरूरत है, यानी किन किन बच्चों को थोड़ी एक्स्ट्रा अटेंशन की जरूरत है और एक्स्ट्रा यहाँ पे उन पे आपको काम करना पड़ेगा। यानी जो बच्चे हैं उनमें एबिलिटीज हैं, लेकिन मान लो कोई बच्चा जो है वो काफी ज्यादा इंट्रोवर्ट है, उसको चीजें समझ में आती हैं लेकिन कुछ चीजें उसको समझ में नहीं आ रही है, वो क्लास में नहीं पूछ पा रहा है, तो आप उसको रेमेडियल क्लासेस प्रोवाइड कर सकते हो। ये स्कूल के अंदर ही की जाती है, आप ट्यूशन यहाँ पे प्राइवेट ट्यूशंस नहीं दे सकते हो, ठीक है। तो आपके स्कूल में आप रेमेडियल क्लास रख सकते हो, उस बच्चे को चीजें समझा सकते हो, या कोई भी टॉपिक बच्चों को समझ में नहीं आ रहा है, पूरी क्लास भी हो सकती है, कोई ऐसा टॉपिक भी हो सकता है पूरी क्लास को समझ में ना आए, तो यहाँ पे आप एक ट्रीटमेंट के तौर पे बच्चों को चीजें फिर से समझाने की कोशिश करते हो, उनको और ज्यादा रिलेट करने की कोशिश करते हो। जो हमने प्लानिंग स्टेज में सबसे पहले ऑब्जेक्टिव्स वगैरह प्लान किए हैं, सब्जेक्ट मैटर डिसाइड किया है। इंटरएक्टिव फेज में हमने क्लास का साइज देखा है, उसकी उनकी प्रीवियस नॉलेज टेस्टिंग किया है, फिर उनको पढ़ाया है और साथ में उनका डायग्नोज किया है, जो आपने पढ़ा चुके हो उसको डायग्नोज भी किया है। उसी टाइम की कोई चीज आपको समझ में नहीं आ रही है बच्चों तो आप बताओ, उसी टाइम आप उसको एज ए रेमेडी अब वापस से चीजों को समझाने की कोशिश करोगे। और किसी बच्चे को ज्यादा ही प्रॉब्लम है तो उसको रेमेडियल क्लासेस भी दी जा सकती हैं। इसके बाद हमारा थर्ड और लास्ट यहाँ पे हमारा फेज आ जाता है post active phase. पोस्ट का मतलब हमें पता ही है बाद में होता है, तो ये लास्ट का आपका स्टेप है जो आपका थर्ड यहाँ पे फेज भी है और स्टेज भी है। ये होता है इवेल्युएशन का, यानी अब आपने ऑलरेडी बच्चों को पढ़ा दिया है। इंटरफेस के अंदर जो हमारा इंटरएक्टिव फेज था, इसके अंदर हमने उसी टाइम बच्चों को कोई चीज समझ में नहीं आई है, वो चीज वापस से समझाने की कोशिश भी की है। अब आपके पास यहाँ पे एक तरीका होता है इवेल्युएशन, जिसके जरिए आप ये चेक करोगे कि जो आपके ऑब्जेक्टिव्स थे वो अचीव हुए हैं या नहीं हुए हैं।
आप ये देखने की कोशिश करोगे जो आपने ऑलरेडी डिसाइड किया था गोल वो अचीव हुआ है या नहीं हुआ है, तो इसमें आप बच्चों को पहले समझाओगे नहीं, क्योंकि समझाने का काम सारा का सारा हमने कर चुका है इंटरफेज के अंदर। लेकिन अब हमारे post active phase के अंदर हम सिर्फ चीजों को चेक करेंगे, इवेल्युएट करेंगे। इसके अंदर हम चेक करेंगे कि बच्चों के बिहेवियर में हमारी टीचिंग से कितना चेंज आया है, ठीक है। Activities involve in post active phase, ये कुछ एक्टिविटीज हैं नीचे दे रखी हैं जो ये यहाँ पे हमें करनी होती हैं लास्ट स्टेप के अंदर। तो वो क्या है, सबसे पहले determining the exact dimension of the behaviour, यानी सबसे पहले आपको ये पता होना चाहिए कि जो आपके ऑब्जेक्टिव्स थे वो उनके बिहेवियर में क्या चेंज ला सकते हैं। जैसे कि मान लो उनको न्यूटन लॉ क्या होते ही नहीं पता था, तो वो उसको चीजों को डिफाइन करे, तो आपको पता होना चाहिए वो चीजों को डिफाइन करेंगे, वो चीजों को अप्लाई करके दिखाएंगे, या फिर क्या करेंगे वो उसका, यानी जो आपने चीजें सिखाई हैं वो उसको एक्सप्लेन करेंगे, अप्लाई करके दिखाएंगे, या सिर्फ डिफाइन करेंगे, सिर्फ रिकॉल करेंगे, क्या करेंगे। तो ये आपको पता होना चाहिए कि आपको एक क्लियर एग्जैक्ट डायमेंशन पता होना चाहिए कि बच्चों को इसी वे में आपको यहाँ पे इवेल्युएट करना है। जैसे अगर आपने सिर्फ इतनी नॉलेज दी है कि बच्चे उस चीज को एक्सप्लेन कर पाए, तो आपका यही मेन गोल रहेगा कि आप बच्चों से किसी जरिए ये चेक कर पाओ कि वो एक्सप्लेन कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं। तो आपको क्या करना है, ये डिटरमाइन करने के बाद कि बच्चे क्या कर पाएंगे उस नॉलेज के जरिए, आपको एक अप्रोप्रिएट यहाँ पे टेस्टिंग डिवाइस या टेक्निक का यूज करना है जिसके जरिए आप ये चेक करोगे बच्चों को कितना समझ में आया है। और फिर जब आप ये चेक कर लोगे ना ये वाला स्टेप, जैसे मैं आपको थोड़ा एग्जांपल देने की कोशिश करूंगी, एक बार हम इसको कंप्लीट करने की देखते हैं, उसके बाद आपको और अच्छे समझ में आएगा। तो आपने जब अप्रोप्रिएट टेस्टिंग कर ली है तब आप ये भी देखोगे कि क्या बच्चों को समझ में नहीं आ रहा है, कहाँ पे प्रॉब्लम है, या बच्चे आपको बताएंगे कि आपकी स्ट्रेटेजी आप उनको सूट नहीं कर रही है, क्योंकि हर एक एक जो बच्चा है उसको सेम यहाँ पे स्ट्रेटेजी नहीं अप्लाई कर सकते। अगर मान लो कि मैक्सिमम क्लास में अगर 20 बच्चे हैं और 18 बच्चे जो हैं एकदम करेक्ट आंसर दे रहे हैं, आपका जो गोल है वो अचीव हो गया है, क्योंकि हर एक एक जो बच्चा है उसको सेटिस्फाई करना इट इज नॉट पॉसिबल, ठीक है, it is the truth that it is not possible to satisfy each and every individual. तो यहाँ पे अगर 18 बच्चे भी करेक्ट आंसर दे रहे हैं, इसका मतलब आपकी स्ट्रेटेजी में कोई गलती नहीं है। वो जो दो बच्चे रह गए ना आपके, उन दो बच्चों से आपको पूछना है कि उनको क्या प्रॉब्लम है और अकॉर्डिंग टू देयर नीड आपको उनको रेमेडी यहाँ पे प्रोवाइड करनी है। लेकिन उस समय आपको खुद पे डाउट नहीं कर रहा कि आपकी स्ट्रेटेजी में कुछ गलत है। लेकिन अगर मान लो 20 बच्चे और 15 बच्चे गलत आंसर दे रहे हैं, फिर आपको क्या करनी है, आपकी चेंज करनी है स्ट्रेटेजी पढ़ाने की, क्योंकि फिर बच्चों में गलती नहीं है, फिर आपकी स्ट्रेटेजी में गलती है, आपके मेथड में गलती है। अगर मेजोरिटी जो बच्चे हैं वो चीजें सही डायरेक्शन में दिखा रहे हैं, आपको शो कर रहे हैं उनके बिहेवियर में, तब स्ट्रेटेजी चेंज नहीं होगी, तब उन बच्चों की डायग्नोसिस की जाएगी और उनको रेमेडी दी जाएगी। लेकिन अगर मेजोरिटी बच्चे ही गलत आंसर दे रहे हैं, गलत यहाँ पे बिहेवियर शो कर रहे हैं, तब आपको स्ट्रेटेजी या मेथड चेंज करने की जरूरत है। आई होप ये आपको चीज समझ में आई होगी जो मैं कहने की कोशिश कर रही हूँ।
फिर हम बात करते हैं एंट्री बिहेवियर और टर्मिनल बिहेवियर की। एंट्री का मतलब होता है जिस समय हमने जस्ट स्टार्टिंग की है, हम जस्ट अंदर गई हैं उस चीज के। तो एंट्री बिहेवियर का मतलब होता है पढ़ाने से पहले बच्चों का क्या बिहेवियर है, ये हम पीके टेस्टिंग से चेक कर लेते हैं, ठीक है, उनके प्रीवियस नॉलेज टेस्ट से चेक करते हैं कहाँ तक उनकी नॉलेज सीमित है। और टर्मिनल बिहेवियर यानी पढ़ाने के बाद उन बच्चों का क्या बिहेवियर है, ये हम लास्ट स्टेप यानी इवेल्युएशन के अंदर चेक कर लेते हैं, ठीक है। तो ऐसे ही आपको यहाँ पे पढ़ाना है। जैसे फॉर एग्जाम्पल मैं आपको कुछ चीज समझाने की कोशिश करती हूँ। मान लो कि आपके आपको यहाँ पे बच्चों को सिखाना है कि इंटीजर्स क्या होते हैं, ठीक है। अगर आपको सिखाना है कि इंटीजर्स क्या होते हैं तो आपको उनकी सबसे पहले तो आप प्लान करोगे कि बच्चे क्या कर पाएंगे। तो कंसिडर कर लेते हैं कि student will be able to define, सिर्फ डिफाइन की बात कर रही हूँ यहाँ पे, और भी चीजें अलग अलग तरीके से कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपने प्लानिंग स्टेज में एक ऑब्जेक्टिव बना लिया है कि students will be able to define integers, ठीक है। तो बच्चे क्या है आपको बता पाएंगे कि इंटीजर्स क्या होते हैं। तो आप क्या करोगे, अब नेक्स्ट स्टेप इनिशियल स्टेज में क्लास में जाओगे, बच्चों से पूछोगे इनकी यहाँ पे पी के टेस्टिंग क्या होगी बताओ आप ही। अब इंटीजर से पहले क्या कॉन्सेप्ट आने चाहिए, नंबर, यहाँ पे हमारे पास नेचुरल नंबर क्या होते हैं ये पता होना चाहिए बच्चों को, होल नंबर क्या होता है ये पता होना चाहिए, है ना। तो हम बच्चों से ये पूछेंगे कि बच्चों बताओ नेचुरल नंबर क्या होते हैं, होल नंबर क्या होते हैं। जब उनको पता होगी ये बात, अगर नहीं पता होगी तो उसी टाइम आप उनको रेमेडी दोगे, इससे जो बेसिक, इससे जो प्रीवियस नॉलेज चाहिए वो चीज उनको समझाओगे। उसके बाद आप क्या करोगे, चीजों को पढ़ाओगे, फिर आप इनसे लिंक करके उनकी प्रीवियस नॉलेज जैसे नेचुरल नंबर बताएंगे, होल नंबर बताएंगे, इनसे लिंक करके आप यहाँ पे इंटीजर्स की तरफ उनको लेके जाओगे, ठीक है। तो इस तरीके से आप इनिशियल यहाँ पे स्टेज पे अपना काम करोगे। जब आप यहाँ पे पढ़ा दोगे उसी टाइम आप क्लासरूम में पूछोगे किसी को कोई डाउट तो नहीं है, कोई चीज किसी को समझ में ना आई हो, फिर उसी टाइम आप डायग्नोज करके उस चीज की वहां पे रेमेडी प्रोवाइड कर दोगे। लेकिन जब थर्ड स्टेप होगा इसमें टीचर पढ़ाएगा नहीं, सिर्फ टेस्ट करेगा बच्चों को कितनी चीजें समझ में आई है। तो इसमें मान लो आपने यहाँ पे कोई, यहाँ पे आपने तरीका, यहाँ पे एक टेक्निक अपनाई है फिल इन द ब्लैंक्स। जैसे आप यहाँ पे या ट्रू फॉल्स अगर आप अपनाते हो, कोई भी टाइप हो सकता है आपके, जैसे क्वेश्चंस का, या आपका कोई डिवाइस ऐसा यूज कर सकते हो, आप कोई टेक्निक यूज कर सकते हो जिसे चेक करोगे कि बच्चों को क्या समझ में आए। जैसे जब हम पीके की बात करते हो, एंट्री बिहेवियर ये था बच्चों का कि उनको यहाँ पे नेचुरल नंबर के बारे में या तो पता था या नहीं पता था, यानी इंटीजर्स का उनको कुछ भी नहीं पता था, ये इनका एंट्री बिहेवियर था। अब थर्ड स्टेप में इनका, थर्ड स्टेप में इनका टर्मिनल बिहेवियर क्या हो जाएगा, वो ये हो जाएगा कि अगर बच्चे इजीली डिफाइन कर पा रहे हैं इंटीजर्स को फिर तो बिल्कुल सही है, यानी उनका जो बिहेवियर है अब वो किस तरीके से हो गया है कि they are able to define integers जो पहले नहीं कर पा रहे थे। तो जैसे आपने एक टेक्निक अपनाई है ट्रू फॉल्स की, तो आप उनसे पूछोगे इज जीरो इंटीजर, तो बच्चे बताएंगे ट्रू या फॉल्स। अगर वो सही आंसर दे रहे हैं यानी आपने अपने गोल को अचीव कर लिया है, आपने यहाँ पे उनके एंट्री बिहेवियर से लेकर के टर्मिनल बिहेवियर तक की जो जर्नी, जर्नी है उसको यहाँ पे आपने पूरा अचीव कर लिया है, बच्चे जो हैं अच्छे से चीजों को समझ गए हैं। लेकिन अगर कोई बच्चा बता ही नहीं पा रहा, मेजोरिटी बच्चों को पता ही नहीं चल रहा कैसे यहाँ पे करना है चीजों को, तब वहां पे मेथड हम चेंज करेंगे, वरना नहीं करेंगे, ठीक है।